क्या, क्यों मैं इसको सफलता की गारंटी कहता हूँ, क्यों मैं बार बार कहता हूँ कि आईएएस व्यक्ति नहीं व्यक्तित्व का इम्तिहान है, और gurukul batch में ऐसा क्या खास होने जा रहा है जो आपकी सोच समझ को हमेशा के लिए बदल देगा। मैं आपका गाइड ojaank आज आपसे बात करने जा रहा हूँ एक ऐसे करिकुलम के बारे में, एक ऐसी चीज के बारे में जहाँ आप इसको समझने के बाद, अपने टाइम को समझने के बाद आप बहुत कुछ कर सकते हैं। और आप ये भी जान पाएँगे कि gurukul batch kyu safalta ki gurranty है, क्यों ये आपको इतना प्रेशराइज करेगा, इतनी चीजों पे आपको दबाव डालेगा और आपको किस तरह से ये तैयार करेगा। डेफिनेटली आप इसको जानना चाहते हैं क्योंकि ये देश का सबसे खास, सबसे वृहद बैच है जिसको हम नोएडा में लेकर आ रहे हैं और ये हमारा क्लासरूम प्रोग्राम है। लेकिन जरूरी है कि आखिर इसका कोर्स स्ट्रक्चर ऐसा कैसे डिजाइन किया गया है जिसको मैं बार-बार कहता हूं कि ये सफलता की गारंटी है, ये चीजें आपको बदल देगी। और क्यों इसका हर सेगमेंट बहुत ही वेल प्लान्ड है, बहुत ही जबरदस्त तरीके से जुड़ा हुआ है, और क्यों इसमें एडमिशन लेने के लिए आपको मेरे साथ काउंसलिंग से गुजरना पड़ता है, वो सारी चीजें आपसे मैं बात करने जा रहा हूं। ये तो तय है कि आप लंबे समय से मुझे सुनते चले आ रहे हैं, मुझे जानते हैं, तो डेफिनेटली बार-बार मैं ये आपसे बात कहता हूं कि आईएएस व्यक्ति नहीं व्यक्तित्व का इम्तिहान, it is exam of personality. और व्यक्तित्व बनाने के पीछे एक लंबी प्रक्रिया, एक लंबी प्रोसेस होती है। तो आइए आज हम बात करते हैं कि gurukul batch kyu safalta ki gurranty है। और यहां से शुरुआत होती है जब मैंने कई बच्चों के साथ बातचीत शुरू की थी gurukul batch को हम कहां से शुरू करें और हमारी लाइफ का सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट क्या है। तो बहुत बड़ी संख्या में बच्चे ऑनलाइन हमारे साथ जुड़े, लेकिन जब मैंने बच्चों से काउंसलिंग करनी शुरू की, राइट, मेरी जब रेगुलर बच्चों के साथ काउंसलिंग शुरू हो गई, मैं काउंसलिंग में बात करने लगा, तो मैंने एक चीज नोटिस किया कि जब उन बच्चों से मैं बात कर रहा था गुरुकुल की काउंसलिंग के दौरान, तो बार-बार एक बात निकलकर सामने आ रही थी और वो ये थी कि सर हम घर पर पढ़ाई का माहौल नहीं पा रहे हैं, सर हमारे बहुत ढेर सारे टाइम किलर्स हैं। आपको अगर ये प्रॉब्लम है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आखिर आपको भी ये समस्या है या नहीं है। तो यहां पर बार-बार वो जो है आपको ये प्रॉब्लम्स आती चली जा रही थी, सर हम टाइम मैनेज नहीं कर पा रहे हैं, घर के लोग हमारी पढ़ाई के महत्व को नहीं समझते हैं। ज्यादातर बच्चे, मोर देन मैं 70 स्टूडेंट की काउंसलिंग कर चुका हूं और उनको यही समस्या सामने आ जा रही है कि सर टाइम मैनेज नहीं हो पा रहा है, मोटिवेशन नहीं मिलता, सर हम सही पढ़ रहे हैं या गलत पढ़ रहे हैं ये भी हमें नहीं पता चलता, बस हम पढ़े जा रहे हैं। घर के लोग को लगता है कि घर में बैठा हुआ है, थोड़ी देर सब्जी लेने चला जाएगा तो कोई बड़ी बात नहीं है, कुछ ये काम कर लेगा कोई बड़ी बात नहीं है, और हम अपने टाइम को सही तरीके से मैनेज नहीं कर पा रहे हैं। थोड़े समय बाद जब हमें ये लग रहा है कि कुछ भी आउटपुट नहीं आ रहा तो हम हतोत्साहित हो जा रहे हैं, हमें लग रहा है कि अरे यार हमें कुछ भी हासिल नहीं हो रहा है। कितने लोगों को ये प्रॉब्लम हो रही है? क्योंकि जब मैंने इन बच्चों से बात किया तो सबकी एक कॉमन प्रॉब्लम निकल कर आई और सबसे बड़ी बात वो कह रहे हैं कि सर ना हमें कोई डांटने वाला है, हमारे घर में कोई हमारी पढ़ाई के महत्व को समझने वाला नहीं है, सर हमें नहीं कोई बताने वाला, उनको लग रहा है कि कुछ बैठा हुआ है कुछ कर रहा है, अरे कोई बात नहीं है, थोड़ा घर का खाना बना लेगा या कुछ घर खाना बना लेगी, झाड़ू बर्तन कर लेगी, अरे क्या इससे क्या फर्क पड़ जाएगा, अरे तुम बाद में पढ़ लेना। तो हमारे पढ़ाई के महत्व को लोग नहीं समझ रहे हैं।
और सबसे बड़ी बात है कि कुछ देर बाद हम ही जो है उसको नहीं समझ पा रहे हैं। ज्यादातर मन भटकने की प्रॉब्लम, कभी कोई छोटी मोटे शादी ब्याह फंक्शन भी आ गए, उसमें अपनी पढ़ाई डिस्टर्ब कर ली। कितने लोगों को यह समस्या है, क्योंकि मैं जिन बच्चों से मिला उनको बड़े पैमाने पर यह समस्या सामने होती चली जा रही थी और जिसकी वजह से वो कॉन्टिन्यूटी के साथ पढ़ाई नहीं कर पा रहे थे। तो मैंने डांटा भी और पूछा भी कि आपको क्या अगर डांट पड़े, क्या आपके सर के ऊपर ऐसी चीजें बिठा दी जाएं कि नहीं आपको कब सोना है, कब उठना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, कितना आंसर लिखा, तो आप क्या इसको टॉलरेट कर पाएंगे? बोले सर यही हमें चाहिए, हमें यही चाहिए कि कोई हमसे बात करे, कोई हमें बताए, कोई हमारा शेड्यूल मेंटेन करे, कोई हमें मोटिवेट करे, कोई हमें पढ़ाए, हमारी हर चीज पर नजर रखे, हमें बारीक से बारीक जो है वो हमारे ऊपर एक नजर रखे, हमारा रिपोर्ट कार्ड तैयार करे, हमें पुश करता रहे, हमें पता है कि हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। आप में से चैट बॉक्स में सब लोग बताइए कितने लोग हैं जिनको इन चीजों की बड़ी आवश्यकता है, क्योंकि जब मैंने बच्चों से बात किया बड़ी संख्या में तो मुझे यही समस्या निकलकर सामने आई। अजय ने कहा कि सर कोई गाइड करने वाला नहीं है। घर वाले, बहुत से बच्चों ने कहा कि सर घर वाले पढ़ाई का महत्व ही नहीं समझ रहे हैं, कि भाई पढ़ने बैठे हैं, फोकस कर रहे हैं, आंसर राइटिंग, अरे क्या कर रहे हो, चले जाओ थोड़ा दूध लेकर चले आओ। एक बार पढ़ाई छोड़ दी फिर वापस कंसंट्रेशन लाना बड़ा मुश्किल बात है। ज्यादातर लोगों ने कहा कि अपने सराउंडिंग से मैं बड़ा परेशान हूं सर, मेरा सराउंडिंग जो है बहुत ही डिमोटिवेटिंग है, बहुत परेशान करने वाला है, मेरे सराउंडिंग में लोग समझ ही नहीं रहे कि मैं कर क्या रहा हूं। आईएएस की तैयारी, वो आईएएस की तैयारी और, अ, एसआई की तैयारी दोनों एक बराबर ही समझ रहे हैं। उन्हें लगता है अरे थोड़ी देर किताब उताब लेके बैठा हुआ है, तो वो उसका महत्व नहीं समझ पा रहे हैं कि व्यक्तित्व निर्माण के लिए कितनी ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ता है। यूपीएससी में क्या चीज हमें चाहिए होती है, लबासना की ट्रेनिंग क्या होती है, आपको पता है कि हर वर्ष हम लबासना जाते हैं और वहां की ट्रेनिंग को मैंने बहुत बारीकी से देखा है। तो मैं जब इन समस्याओं से रूबरू हुआ कि बच्चों को अच्छी से एजुकेशन दी जा रही है, सब कुछ हो रहा है, तो आखिर बच्चे कर क्यों नहीं पा रहे आउटपुट? तो वहां हमने शुरुआत की गुरुकुल की, यानी एक ऐसा माहौल, प्राचीन समय से एक ऐसा माहौल जहां पर हमें इन चीजों की जरूरत पड़ती है, हमें हमारे सराउंडिंग से कट ऑफ कर दिया जाता है और हमारा पूरा फोकस रहता है कि एक सख्त अनुशासन के बीच में हमारा काम हो, हमारे दिमाग को भटकने के लिए समय ही ना दिया जाए, स्पेस ही ना दिया जाए, राइट। तो ये चीज हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। Then I design gurukul batch. लेकिन क्या, जैसे कि अगर आप कोचिंग में जानते हैं कि भाई ये आए, आपने क्लास किया, सिलेबस था, ये कुछ, अ, 600-700 घंटे की क्लास थी, इतने टीचर पढ़ाएंगे, जीएस के चारों पेपर, प्रीलिम्स के पेपर, हो गया, चले जाओ। आप शायद यही जानते हो। ऑनलाइन में भी हम लोग यही करते हैं, कोई दिक्कत बात हो थोड़ा बहुत मैं ज्यादा डांट वांट देता हूं क्योंकि मेरा कंसर्न बच्चों से ज्यादा रहता है। लेकिन हमने इस प्रोग्राम को एक अलग ही लेवल पे डिजाइन किया है। चलिए शुरुआत करते हैं। अगर आप लोग जानना चाहते हैं कि आखिर ये गुरुकुल प्रोग्राम है क्या, और क्या चीज है जो आपके चीज को हमेशा के लिए बदल देगी। तो चलिए, मेरी जो मेहनत है, जो मेरा एनएलपी की ट्रेनिंग है और जो लबासना का मेरा जो है वो एक्सपीरियंस है, जो आरसीए का एक्सपीरियंस है, कैसे वहां के हॉस्टल से लेकर क्लासरूम तक, लाइब्रेरी तक सब कुछ मेंटेन होता है, वो मैं आज आपको बताने जा रहा हूं। और अगर आप इसको फॉलो करते हैं, इसको जानते हैं या गुरुकुल के साथ जोड़ते हैं, तो डेफिनेटली आपको अंदाजा हो जाएगा कि ये प्रोग्राम आपको कितना बदल के रख देगा, 360 डिग्री चेंज लेकर आएगा। तो चलिए हम इसकी शुरुआत करते हैं। सबसे पहले शुरुआत होती है हमारी सबसे पहले कि जब हम गुरुकुल में आते हैं, जब हमने आपके लिए गुरुकुल के लिए कई लेवल के प्रोग्राम तैयार किए हैं, जिसमें पहला जो हमारा पहली क्लास होती है या हमारा पहला घंटा जो होगा वो एनसीईआरटी का होगा। और एनसीईआरटी में भी हमने कोर टॉपिक सेलेक्ट किए हैं, ये कोई पेज बाय पेज नहीं है। या हमने कोर टॉपिक्स यानी कि जो यूपीएससी प्रीलिम्स के लिए, मेंस के लिए, फंडामेंटल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वहां से हम शुरू करें। रीजन ये है कि किसी भी एक क्लास में अलग-अलग लेवल के बच्चे आकर बैठते हैं। ये हमने जब 60 से ज्यादा बच्चों की हमने काउंसलिंग की, हमें तब समझ में आया कि कोई ट्वेल्थ क्लास करके आया है, कोई ग्रेजुएशन में है, कोई ग्रेजुएशन कर चुका है, उसका लास्ट अटेम्प्ट है या उसके पास जो है टाइम कम है। अब ये सबके लेवल बिल्कुल अलग है, सब्जेक्ट को लेकर अंडरस्टैंडिंग सबकी अलग है। तो हमने ये कहा कि सबसे पहले आपका बेसिक प्लस प्रीलिम्स ये एक अलग ही डोमेन में कवर होना चाहिए। तो हमने एक क्लास यहां पर जहां शुरुआत होती है वो शुरुआत होगी स्टेज वन के एनसीईआरटी के साथ। ऐसा नहीं केवल एनसीईआरटी चलेगा, ये एक सेगमेंट है, एक दिन में आपको कई क्लासेस होकर गुजरना पड़ेगा। और जब आप एनसीईआरटी, आप जानते हैं कि अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करने के लिए, अपने बेसिक्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, कॉन्सेप्ट बनाने के लिए NCERT is the best book. और एनसीईआरटी के आपको टॉपिक्स बताए जाएंगे कि ये कोर टॉपिक्स हैं, इस पर हम डेली क्लास लेंगे। तो यहां शुरुआत होगी, यानी कि जो भी आए हैं सब एक बराबर हो जाएंगे, सबका कॉन्सेप्ट एक बराबर हो जाएगा। किसी को कॉन्सेप्ट नहीं आता वो सीख जाएगा, किसी का कॉन्सेप्ट जो है वो सही हो जाएगा। तो यानी आपके एग्जाम में आपका फंडामेंटल क्लियर होगा, नंबर वन। दूसरा, आप जो है यहां पर बहुत अच्छे तरीके से आप अपनी प्रीलिम्स की तैयारी को लेकर एश्योर हो पाएंगे, क्योंकि देखो एग्जाम में प्रीलिम्स अगर क्रैक नहीं कर पाते हो तो चीजें आपके हाथ से निकल जाएंगी। तो पहले चरण में ये प्रोग्राम अपने आप में बहुत यूनिक हो गया। तो अब आपको क्या लगा, अब आपको मान लो एक घंटे की आपकी क्लास हुई कि गुरुकुल में हम आ गए भैया, एक घंटा एनसीईआरटी हो गया। अब आप क्या करोगे, अब आप सोचोगे कि भैया अब तो आराम से हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, जैसे हर क्लास में होता है गाल पे हाथ रख के बैठे। लेकिन ये पूरी जो क्लास है ध्यान से रखना, ये एक्टिव लर्निंग की क्लास है। तो एक्टिव लर्निंग क्या होगी बताने जा रहा हूं। एक्टिव लर्निंग यानी आपको सांस लेने की फुर्सत नहीं देंगे। जैसे ही आपकी ये क्लास खत्म हुई, क्लास से रिलेटेड टेस्ट आपके सामने, ठीक है, जैसे क्लास खत्म हुई पानी वानी पीने का आपको मौका देंगे, क्योंकि लाइब्रेरी भी यहीं रहेगी। आपको पांच सात मिनट का डीप ब्रीदिंग, वहीं पर डीप ब्रीदिंग कराई जाएगी, आपको योगिक प्राणायाम कराया जाएगा और तुरंत टेस्ट। यानी आपने एक घंटे आपको पूरा फोकस होकर क्लास में बैठना है, कोई इधर उधर नहीं, और नहीं हुआ तो वहीं पे आपको डांट पड़ने वाली है कस के, ठीक है। अब ये हो गया, इसके बाद क्या घर जाएंगे? नहीं जाएंगे। फिर तुरंत आपकी जीएस फाउंडेशन की क्लास शुरू हो जाएगी, प्रीलिम्स का मेंस की, और ये दो घंटे डेली यहां क्लास चलेगी।
ठीक है, दो घंटे डेली सब्जेक्ट पे डिस्कशन चलेगा, सारी चीजें चलेंगी। तो ये आपका प्रीलिम्स का मेंस का एक फाउंडेशन, यानी आप एनसीईआरटी में आप पढ़ेंगे तो वहाँ पर आपको दिखाई पड़ेगा कि मेरा फंडामेंटल क्लियर हो रहा है, मेरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है। जीएस प्रीलिम्स का मेंस में जहाँ पर आप हायर चीजों को पढ़ेंगे जो पेपर वाइज हैं, ये नियरली जो है वो दो घंटे डेली यहाँ पर क्लास आपकी चलती रहेगी। तो ये दो चीज हो गए। अब आपने यहाँ पर काम कर लिया, अब आपको लगा कि तीन घंटे हो गए क्लास करते करते, अब तो OJAANK SIR पक्का जाने देंगे। फिर आपको यहाँ पर पंद्रह मिनट का ब्रेक मिलेगा और इस दो घंटे में आपको हाईली एनर्जाइज होकर पढ़ना पड़ेगा। क्यों, क्या दिक्कत है, मैं पढ़ूं या ना पढ़ूं, मेरा मन, मैं ढेर सारे क्वेश्चन पूछूँ, फालतू फालतू बातें करूँ, गाल पे हाथ रख के कुछ सोचता रहूँ, नहीं। अब यहाँ पर आपकी मुसीबत शुरू हो जाती है, क्योंकि हम गुरुकुल में आपको वहीं पर लाइब्रेरी भी दे रहे हैं, वहीं पर पढ़ने के लिए कंटेंट भी दे रहे हैं, तीन तरह का तो कंटेंट दे रहे हैं, तो लाइब्रेरी और मार्गदर्शन यानी मेंटरशिप वहीं पर मिल रही है। तो अब क्या होगा, आप वहीं पर बैठ जाएँगे, आपको क्विक रिवीजन करने का टाइम मिलेगा, 15 मिनट्स का क्विक रिवीजन करने का टाइम मिलेगा। आप रिवीजन करेंगे तो आपको बुक्स दी जाएँगी, आप रीड करिए, मटेरियल रीड करिए जो आपको सेगमेंट्स है। आपको एक डायरी मिलेगी, ये छोटे बच्चों की तरह है, आपको एक डायरी मिलेगी, उस डायरी में आपको ये भी बताना होगा आप पानी कितना पीते हैं, आपके एमआईटीज क्या हैं, आपके टाइम किलर्स क्या हैं, ये सारी चीजें आपको बतानी होंगी। वो आपके मेंटर्स आपकी डायरी चेक करेंगे कि आपने प्रीवियस डे कितना काम किया, आपने टास्क पूरे किए कि नहीं किए, वहाँ पर ये चेक करेंगे। आप जब तक रिवीजन कर रहे हैं, जब तक दिए गए टास्क को पूरा कर रहे हैं, तब तक वो आपकी डायरी चेक कर रहे हैं, आपसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं और आपका एक प्रोग्रेस चार्ट बना रहे हैं कि आपने कितना प्रोग्रेस किया। अब भाई यहाँ से छुट्टी मिल गई, अब क्या होगा, आप घर जाने देंगे OJAANK SIR, खाना खाने देंगे ना। अब आ जाएगा मार्गदर्शन प्रोग्राम। अगले दो घंटे तक आप इसी क्लास में बैठेंगे, इसी क्लास में बैठेंगे और अब आपके टीचर्स के साथ साथ एक टीम आ जाएगी, मेंटर्स की टीम आ जाएगी। और मेंटर की टीम क्या करेगी, सबसे पहले तो आपको रिवीजन कराएगी, घर जाना ही नहीं है, रिवीजन करिए यहीं पे, जो पढ़ाया गया उसको रिवाइज करिए, कोई डाउट है तो उसको क्वेश्चन पूछिए, वहीं पे डाउट सॉल्व कर दिए जाएँगे, आपको उसके कोर कॉन्सेप्ट समझा दिए जाएँगे, ताकि वो कॉन्सेप्ट बिल्कुल उसी के उसी दिन खत्म हो जाए। उसके बाद तुरंत टेस्ट शुरू हो जाएगा आंसर राइटिंग का, आपको शीट दे दी जाएगी, चलिए आंसर लिखना शुरू करिए। यानी आप अगर क्लास में जरा भी लापरवाही में बैठे हैं तो आप आंसर राइटिंग नहीं कर पाएँगे। क्लियर है? तो आंसर राइटिंग की क्लास शुरू हो जाएगी। तुरंत क्विज आपका शुरू हो जाएगा, जो भी पढ़ाया गया उस पर क्विज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे। इसके तुरंत बाद न्यूज़पेपर की क्लास शुरू हो जाएगी। यस, current affairs की भी क्लास यहाँ शुरू हो जाएगी। आपको डेली न्यूज़पेपर के साथ आपको ये पढ़ाया जाएगा। तो यानी ऐसा करते करते लगभग साढ़े पाँच घंटे हमारे बीत गए। यानी टीचिंग, उसमें भी एक्टिव लर्निंग, उसके बाद answer writing, quiz, revision, diary maintain करना, और आप पूरी तरीके से इसके साथ लगे रहेंगे। अब आपको लग रहा होगा अरे यार अब तो छोड़ देंगे, बहुत देर हो गई, साढ़े पाँच छह घंटे हो गए, पूरा मतलब क्या क्या नहीं करा दिया, न्यूज़पेपर पढ़ा दिया, क्वेश्चन पूछ लिए, रिवीजन करा दिया, खड़े होके बुलवा लिया हमसे, किसी को भी बोर्ड पे बुला लिया कि चलो बोर्ड पे चल के पढ़ाओ।
राइट। अब लेकिन अब आप सोच रहे होंगे अब घर जाने देंगे, अब आराम करने देंगे, आ जाओ नेक्स्ट पे। अब क्या हुआ, हमने हॉस्टल भी बड़ा जबरदस्त बनाया है, हॉस्टल की बिल्डिंग है हमारी, तो पूरा एक कैंपस टाइप का हमने डेवलप किया है। तो जैसे ये लबासना का गंगा हॉस्टल है, जैसे मैं यहाँ खड़ा हूं, अक्सर जाता रहता हूं, तो ये अंदर का क्रोम हमने बिल्कुल इसी मॉडल पे यहां पर बना दिया है। वही कलर भी हमने यूज किया जो वहां पे मेज कुर्सियों का कलर होता है, वही कलर भी हमने इस्तेमाल किया अंदर। और उसी तरह से ग्रीन बेल्ट है, एकदम डिफरेंट कैंपस है, बहुत अच्छी सिक्योरिटी है, AC, non AC, geyser, non geyser, पानी पीने का, स्टडी स्टडी सब कुछ बना रखा है। यहां तक कि डिबेट क्लब बना रखा है, स्पोर्ट फैसिलिटी इसी के अंदर दे दी है कि बाहर तुम्हें जाना ही नहीं है। पूरा ग्रीन बेल्ट है, साइड में पूरा हरियाली है, बिल्कुल कट ऑफ दुनिया से। तो अब आप हॉस्टल पहुंचे, ठीक है, लंच वंच किया, लंच की फैसिलिटी है, ब्रेकफास्ट है, डिनर है, सब कुछ है। आपने लंच किया, थोड़ा सा आपको एक्टिव रेस्ट करने का, एक्टिव रेस्ट करने का मौका दिया जाएगा, योग निद्रा करिए, ठीक है। अब आप सोचेंगे अब तो भाई क्लास खत्म हो गई, मैंने कहा ना गुरुकुल है, तो हम यहां भी आपका साथ नहीं छोड़ रहे हैं। तो यहां पर क्या होगा, आपको दिया जाएगा इन हॉस्टल, इन हॉस्टल दिया जाएगा आपको डेली स्टडी मॉड्यूल, ये आपको दे दिया जाएगा। और डेली स्टडी मॉड्यूल के अकॉर्डिंग आपका स्टडी मटेरियल आपको मिलेगा। इसमें डेली प्लान होगा, यानी अभी आपने क्लास में पढ़ा, फिर आपने लाइब्रेरी में पढ़ा, फिर मेंटरशिप में आपने पढ़ा, अब आपका जो काम है वो आपके घर तक पहुंच गया, हॉस्टल पहुंच गया। और ये डेली टारगेट्स होंगे, ये शीट आपको फिल करनी पड़ेगी। मैंने इसके अकॉर्डिंग डेली टारगेट होगा, इतने।